तो दोस्तों, pakistan media से एक बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है अभी कि पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के dusre sabse bade navel air station के ऊपर पाकिस्तान द्वारा प्रतिबंधित बलोच आर्मी के मजीद ब्रिगेड्स ने हमला किया है, जिसके अंदर पाकिस्तान के कुछ सोल्जर और जवाबी कार्रवाई में हमला करने वाले मारे गए हैं। देखा जाए तो पिछले कुछ समय से बलोच आर्मी के द्वारा पाकिस्तान के सिक्योरिटी फोर्स पे ख़ास तौर से काफ़ी बड़े हमले किए जा रहे हैं और इन बलोच आर्मी और इनके सपोर्टर का मानना है कि बलूचिस्तान पाकिस्तान से एक अलग एरिया है और पाकिस्तान बलूचिस्तान को छोड़ दे और बलूचिस्तान एक अलग स्टेट बनेगा। आपको यह भी बता दें कि एक अलग बलूचिस्तान देश की मांग काफ़ी पुरानी है और इनफैक्ट इसकी मांग जब तेज़ पड़ी जब 1971 के अंदर पाकिस्तान के दो टुकड़े हुए, जिसके अंदर पूर्वी पाकिस्तान यानी बांग्लादेश एक अलग देश बना। इसके साथ ही साथ जो बलूचिस्तान के लोग हैं वो भी आए दिन धरने प्रदर्शन करते रहते हैं, क्योंकि एक तो उनका क्लेम यह है कि जो पाकिस्तानी आर्मी है बलूचिस्तान की कई फैमिली से लोगों को उठा के ले गई है और उनका आज तक कुछ अता पता नहीं। और इसी पर अभी रिसेंटली पाकिस्तान के अंदर काफ़ी हंगामा मचा था जब एक बलोची ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट महरंग बलोच ने पाकिस्तान के इस्लामाबाद में धरने प्रदर्शन की थी। इसी के साथ साथ बलोचियों की एक और शिकायत है कि पाकिस्तान बलोच के इलाकों से जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनको यूटिलाइज तो करती है, लेकिन वहाँ पर रहने वाले उन बलोचियों के लिए पाकिस्तान की सरकार कोई हेल्प नहीं करती। अभी पिछले कुछ समय से BLA आर्मी और उसके सपोर्टर ग्रुप पाकिस्तान के ऊपर और ख़ास तौर से जो पाकिस्तान के मिलिट्री फोर्सेज हैं उनके ऊपर बड़े-बड़े हमले कर रही है। और जैसा कि आप जानते हैं कि इस समय पाकिस्तान ऑलरेडी कई मसलों से घिरा पड़ा है, चाहे वो इकॉनमी को लेकर हो या फिर टीटीपी द्वारा पाकिस्तान के ऊपर लगातार हमले। तो दोस्तों, इसके ऊपर आपका क्या कहना है आप नीचे comment करके बता सकते हैं। Thank you.